नमस्कार स्वागत है आपका जे जेन नियूस में दिन भर की तमाम खबरों के बाद आब वक्त हो चुका है हल्दवानी की मुखे खबरों का तुछ लिए बढ़ते हैं पहली खबर की तरब हल्दवानी में बीते दिनों समुधाय विशेश के आटो चालक द्वारा नाबालिक चात्रा के साथ दुशकर्म की जगन्य घटना को अंजान दिये जाने के बाद हिंदू संगठनों में काफी रोश है जिसके चलते आज हल्दवानी सिटी मजिस्टेट कार्याले में प्रदर्शन करते हुए हिंदू संगठनों के लोगों ने आरोपी को फासी दे जाने की मांग करते हुए बाहर से हल्दवानी आय और टो चालको के सत्यापन कराने की मांग की वहीं सिटी मजिस्ट्रेट एपी वाचपाई ने बताया कि इस घटा में आरोपी को ततकार गिरफतार कर जेल भेज दिया गया है और जो सत्यापन की मांग है उसको लेकर आर्टियो द्वारा आर्टी में बना कर शहर में सत्यापन अभ्यार चलाया जा रहा है मौजब भाग के और से ननिता जिले में आज भारी बारिश का अलट जारी किया गया था आपको बता देए कि बीती रात से बारिश के चलते जिले में नदी नाले उफान पर हैं तो वही हल्दवानी में आज शनी वजा के पाल गौला नदी में साथ साल का एक बच्चा पानी के तेश पहाफ के चलते बहे गया वही मौके पर मौजूद लोगों ने पुलिस और स्टीर्फ की टीम को सूशना दी हो रही बारिश के चलते उफान पर हैं सामने आने के बार हलदवानी पुलिस हरकत में आई और मौके पर मारपीट कर रहे दो युकों को पकड़ कर कोत वाली ले आई जहां इनकी बाइक सीज कर कारवाई की जा रही है हलदवानी रामनगर स्टेट हाईवे चकलवा के पास बरसाती नाले के उफान पर आने से पिछले महीने भी बह गया था जिससे रहगीरों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था और ऐसे में लोगों को रुदरपुर से होते हुए रामनगर हलदवानी या फिर ननिताल आना जाना पड़ रहा था आपको दादेई की प्रिशौशन ने लाखो रुपे खर्च कर पुल का निर्मान करवाया था लेकिन देर रात आई तेज बारिश के बाद नर्विल मित पुलिया का एक बड़ा हिससा तेज बहाव में भैगया जैसे आवाजाही डुग कई सूचना के बाद मोहके पर पहुची पुलिस ने हाइवे बंद करवा दिया है अतादेई के हाइवे हलदवानी को देरादून से जोड़ता है और इसके बंद होने से यात्यों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है भी तकई दिनों से हलदवानी में PWD के द्वारा 13 चराहो में रोट चोड़ी करन करने के दौरान बड़ी संख्या में चोड़ी करन की जद में आ रहे बड़े और सालों पुराने पेड़ों को काटने के कारण पेरहवरन प्रेमी और स्थाने जनता की नाराजगी जहल रहे PWD के अधिकारी और प्रशाशन की कोशिश के बाद 40 चिन्हित बड़े और पुराने पाखड और नीम के पेड़ों को रिलोकेट की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है जिसमें हल्दवानी की जनता के लिए खुशी की बात ये है कि प्रशाशन और PWD की ये कोशिश सफल हुई है जिसमें हल्दवानी से कुछ दूर हल्दुचोड में बन रही गौशाला की जमीन में बीते दिनों हल्दवानी के काटगुदाम के नरीवन चौराहे के पास्तेज आधी के चलते तूटकर निर्जीव हो चुका सालो पुराना जिस पेड़ को PWD और प्रशाशन के प्रयास से ट्रांस्प्लांट किया गया था वो निर्जी पेड़ फिर से पुनर जीवित हो चुका है जिसमें हरी पत्या भी निकला शुरू हो गई है हल्दवानी के मुखे खबरों में आज के लिए सिर्फ इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे हैं जेजैन निउस के साथ नमस्कार